नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति Vastu ka Sach महाशिवरात्रि स्पेशल सीरीज़ में। इस स्पेशल सीरीज़ के अंतर्गत हम आपको महाशिवरात्रि से संबंधित वास्तु की एक विशिष्ट प्रकार की जानकारी दे रहे हैं और इस जानकारी से महाशिवरात्रि के अंतर्गत आप अपने जीवन में कुछ खास बड़े वास्तु के अनुसार परिवर्तन ला सकते हैं। तो चलिए, इससे पहले कि हम प्रोग्राम की शुरुआत करें, आपको मैं ज़रूर कहूँगा astro tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और पुण्य कमाएं शेयर करके। और ख़ास बात क्या, अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहते हैं सीधा आ जाइए W W W dot astro tak dot com पर, हमारी वेबसाइट पर, और मेरा प्रोफाइल सेलेक्ट करके सीधा मुझे कॉल मिला लीजिए। मित्रों, आज का हमारा जो विषय है वो बड़ा ही ख़ास है और वो ये है कि महाशिवरात्रि के महापावन पर्व पर इस खास दिशा में शिव शंकर का एक फ़ोटो लगाएं और रोग विकारों को दूर भगाएं, बीमारियों को दूर भगाएं। देखिए, भगवान शंकर को महादेव के साथ साथ में महामृत्युंजय भी कहा गया है और महादेव को शत्रुहंता भी कहा गया है, रोगहंता भी कहा गया है और महादेव का एक नाम काल कालाधाय भी है, यानी कि मृत्यु की भी मृत्यु स्वयं एकमात्र महादेव से होती है। और रोगों का जो स्वामी है वो मूलतः ज्योतिष के अनुसार, वास्तु के अनुसार राहु, केतु, बुध और शनि को माना गया है। अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग रोग होते हैं। जिनका शुक्र पीड़ित होता है वो लोग ज़्यादातर यूटीआई चीज़ों से समस्या से पीड़ित होते हैं या शुगर जैसे पीड़ा से घिरे हुए होते हैं। जिनका मंगल खराब होता है कैंसर आदि रोगों से पीड़ित होते हैं। शनि की प्रॉब्लम्स जो हैं वो हड्डियों से संबंधित रोग देती है, बुध स्नायु से संबंधित रोग देता है, चंद्रमा मनोविकार देता है। कई जगह अगर चंद्रमा पीड़ित हो जाए राहु से तो वो टीबी जैसे रोग भी दे देता है। और विशेष रूप से आप किसी भी तरीके के रोग से परेशान हों तो विशेष रूप से महाशिवरात्रि के दिन वास्तु के अनुसार इस दिशा में एक विशेष महादेव के स्वरूप का पिक्चर लगाइए तो निश्चित रूप से हर समस्या से, रोग विकार की समस्या से मुक्ति पाएंगे। देखिए, रोग और विकार मूलतः काल पुरुष सिद्धांत के अनुसार बुध से प्रेरित होते हैं, छठे भाव से प्रेरित होते हैं। इसलिए बुध को कंट्रोल करने के लिए आपको चाहिए कि आप प्रकृति को और प्रकृति के साथ में पुरुष को, यानी कि शिव और शक्ति को स्पेशली ठीक करें। ऐसे में सूर्य जो है वो आत्मा का स्वामी भी है और उसे मूलतः शरीर का स्वामी भी, आत्मकारक भी माना जाता है। और नॉर्थ और ईस्ट ये दो दिशाएं हैं। नॉर्थ की जो दिशा है वो बुध को रिप्रेजेंट करती है, ईस्ट की दिशा जो सूर्य को रिप्रेजेंट करती है। इन दोनों के बीच का एक कोण है जिसको हम ईशान कोण कहते हैं, नॉर्थ ईस्ट कहते हैं। तो इस दिशा में मूलतः भगवान शंकर का, महादेव का एक ऐसा पिक्चर लगाएं जिसमें महादेव खड़े हुए हों और उनके हाथ में त्रिशूल हो, तो तीनों शूल जो होते हैं जीवन से मिट जाते हैं। और इसे ही कहा गया है त्रिशाला, त्रिशूल। इनका जो त्रिशूल है ना, जिसका नाम पिनाक है, वो समस्त रोगों का शमन करता है। महादेव की कई ऐसी पिक्चर्स भी आपको मिल जाएंगी जहां महादेव साधना में लीन है, त्रिशूल साइड में लगा है। ऐसे नहीं, महादेव खड़े हुए हैं और उनके हाथ में त्रिशूल है, पिनाक उन्होंने धारण किया हुआ है और विशेष रूप से सूर्य जो है उनके पीछे से कहीं से निकल रहा है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा क्योंकि यही मूल ईशान है, ईश्वर की डायरेक्शन, और यही मृत्युंजय की भी डायरेक्शन है। मृत्युंजय का जो स्वरूप है वो ऐसा ही है कि भगवान शंकर जो हैं वो खड़ी हुई पोजीशन में है और, और इन्हें ही आशुतोष कहा गया है जी। तो हर तरीके की पीड़ा से मुक्ति मिलेगी, तीनों प्रकार की पीड़ाओं से मुक्ति मिलेगी। ये तीनों पीड़ाएं क्या हैं? भौतिक, शारीरिक और दैवीय। इस दिशा में बैठकर आप इसके साथ साथ महामृत्युंजय मंत्र का भी जाप करें तो बड़े से बड़े रोगों का भी निवारण हो सकता है और उपचार के नए रास्ते खुल सकते हैं। देखिए, श्रद्धा की ज़रूरत है, इसलिए श्रद्धा के साथ अगर उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से हर रोग विकार से मुक्ति मिलेगी। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी Vastu ka Sach में एक नए एपिसोड के साथ में, जहां हम वास्तु के माध्यम से करेंगे आपकी समस्याओं का समाधान। और ज़रूर आपसे मैं हमेशा की तरह यही कहता हूं कि astro tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और कमल नंदलाल तो हमेशा ही ये कहता है कि शेयर तो बनता है, पुण्य का कमाए, पुण्य कमाए बड़ा। और ख़ास बात क्या, अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट www.astrotak.com पर आएँ, मेरे प्रोफाइल पे आइए, सीधा कॉल मिला लीजिए मुझे। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय, हर हर महादेव।